अनोर्गनाईज यानि आसंकटी छेतर में काम करने वाले मजदूरों के लिए सरकार ने एक योजिना चलाई है इस रमकार्ड जिसके तैट प्रतेक आसंकटी छेतर में काम करने वाले मजदूर अपना इस रमकार्ड बना सकते हैं से बहुत में कोराना वाइदा से लोगडाउन जैसे अगर आपदा का सामना करना पड़े तो उस समय सरकार आपके लिए जो योजना लाती है उसका सीधा लाप आपको ईसरम कार्ड के माध्यम से मिल सकेगा इसरम कार्ड आप अपने मोबाइल फोन से घर बेठे किस तरह से बन कर लेना इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा महां से सिधे इस पर आ सकते हैं इस पर आप इस पर क्लिक करेंगे एक अगले पेज़ पर आप डिया जाएंगे यहां से अगर आप के पास CSC ID है तो आप CSC से बनना चाहते तो CSC से बना लिज आते हैं तो यहां पर जो आपके अधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है वाला आपको यहां पर दज्जि करना होगा उसके आद में जो केप्चा कोट दिखाए देरा केप्चा ऐसे कैसा यहां फिल करेंगे उसके अदमें सेंड ओल्टी पी पर किलिक करना है इसमें आपसे आपका अधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा अधार कार्ड नंबर यहां पर दज्जि कर दिया उसके आद में जो आई एगरी का है इस पर आपको टिक करना है सब्मीट पर क्लिक करेंगे आपके अधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस प आपके सामने खुल कर आ जाएगी आगे पूरा registration form इसमें खुल कर आ जाएगा सबसे पहले आपको कुछ step दिखाए देदी यह step आपको complete करना होगी your personal particular SD पर आधार यानि आपके अधार कार्ड के दिखाए देगी आपका नाम आपका फोटो जो आधार कार्ड में है वही फोट देगा आपका address आपका pin code country इस सारी जानकर आपको इसमें दिखाए देगी यह जो टिक मार्क दिखता है इस पर आपको टिक रहने देना अगर नहीं है तो आप टिक करेंगे उसकार में continue to enter other details पर आपको क्लिक कर देना है अगले पेज में आपकी जो personal information है वो डालना पड़े बना रहे हैं तो विद्वा करेंगे अगर किसी का divorce हो गाया तो आप आखरी आला सिलेक्ट करेंगे फिलाला भी निवर मेरीड वाला में बना रहा हूं इस पर हम क्लिक कर देंगे उसकार में आपकी जो father's name आप यहां डालेंगे social category यानि आप हैस्टी एससी ओबीसी आजनल स करेंगे विकलांगता आपकी किस तरह की है वाला आप यहां से सिलेक्ट कर लेंगे उसकार में आपके साथ क्या रिलेशन है वाला रिलेशन आप यहां पर फिल कर देंगे जैसे कि आप मैंने यह करा अगर आप वाइप कर देना जाते हैं डोल्टर मदर ग्रेंड मदर जिसक कम है तो आपको एक और options खुल कर आएगा गार्डियन नेम का यानि कि जो पालक है उस जो आपने नोमिन ने डाला है उनका उनके पालक कोन है उनको पालने अला कोन है आपको उनकी जानकारी भी फिल करना होगी उसके आद में सेव एंड कंटीन उपर किलिक करना है इसके बाद इसमें फिल कर लिया जाएगा अगर नहीं आता है तो आप खुछ से भी टाइप करके लिख सकते हैं उसके आद में वापस से आपका जो श्टेट है वह यहां से सिलेक्ट कर लेंगे इसके आद में इस मका यानु ने उपकी जो जिला है वहां यहां पर फिल कर देंगे यहाँ पर आपको वह अला address फिल करना हैं जहां आप फिलाल करण्ट में रहे रहे हैं जैसे अगर आपका राज निरे और अदर्शरांब दूसर्टे बार्त अगर आप घर जाएंगे तो आपका घर का इड्रेस्ट में फिल कर देंगे उसके आद में माइगरेंट वरकर यानि आप अगर अगर आप प्रवासी मस्दूर है जैसा कि अगर दूसरे राज में काम करने गए हैं तो आप Yes करेंगे अगर आप बिल्कुल भी पढ़े हुए नहीं है तो पहला जो आरा ने नोट लिटेरिचर इस पर आपको क्लिक करना है, अगर आप थोड़े बुठ पढ़े हैं, तो आपकी पढ़ाही है यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में अगर आपको इसका स्रेटेपिकेट या जो भी आपकी mark sheet ये upload करना चाहते हैं तो आप upload कर सकते हैं उसका size 1 MB से कम होना चाहिए उसके आद में आपकी जो monthly income है वो कितनी है आप कितना monthly कमा लेते हैं वो आपको यहाँ पर fill कर देना है उसके आद में save and continue पर click करना है अगर आप इसका income certificate भी देना चाहते हैं upload करना चाहत है are you gig or platform worker इस पर आपको नो रहने देना है उसके आद में जो आपका primary occupation है वो आप क्या डालना चाहते हैं आपका क्या काम है आप यहां चाहे तो लिख कर सकते हैं otherwise यहां पर एक list दी गई है NCO code list आप इस पर click करेंगे आपके सामने पूरा PDF डाउनलोड होकर आ जाएगा PDF से आप देख सकते हैं आपका क्या काम है आप कौन सा काम उसमें डालना चाहते है यह पूरी PDF खुल गए इस PDF से आप अपना काम हैं से select कर लेंगे यहां पर हिंदी में लिखा हुआ है आगर आप इंगलीस में देख सकते हैं जो भी आप यहां से काम डालना चाहते हैं और समस्चा आएगी यहां से लेक्ट करने के बाद डालेंगे तो यहां पर आप आप जो पेज आगे नहीं बढ़ेगा इसलिए आप जो आखरी के तीन चार अक्षर है वहां से कार्ड देंगे उसके आदमें नीची उप्सन से कुल कर आ जाएगा आटो सिलेक्ट वाला उस पर आपको क्लिक कर देना उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आप आपका यह कोई भी समस्चा नहीं आएगी अब आपने जो उपर वेवसाइट डाला है यह वेवसाइट में आपको कितने सालों का experience है वाला experience आप यहां डाल देंगे जितने सालों का है वो साल में डालना है experience उसके आद में अगर आपका secondary occupation यानि इसके अलावर दूसरा वेवसाय कुछ है तो आप यहां डाल देंगे सेम इसी तरह से उसके आद में अगर आपके पास occupation का कोई certificate है तो वो डाल देंगे उसके आद में हाओ डिड यू एक क्या इसके लियानि आपने यह जो उपर वेवसाय डाला ही वेवसाय कहां से सीका अगर आप यह बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं अगर आप नहीं बताना चाहते हैं तो लेने दीजिए उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसके आद में सब स्किल आपने मतलब खुद से सीका है कहां से सीका है वो आप यहां डाल दें उसके आद में एक बार confirm करना है वापस आपका खाता नंबर एक बार ओर डालेंगे उसके आद में अकाउंट हुल्डर नहीं यानि आपकी जो bank passbook है उसमें नाम क्या लिखा हुआ वाला आप यहां डालेंगे उसके आद में जो सर्ज का आइकन दिखाए दे रहा इस पर आपक पूरा खुल कर आजाएगा अगर आप इसका प्रेंट लेना चाहते हैं यहां पर क्लिक करके इसका प्रेंट ले लेंगे थोड़ा सापको वेट करना है इसमें साइड के थोड़ा स्लो चलती है उसकी जैसे डीटेल खुलने में टाइम लग सकता है यहां पर आपने जो जो ईडिट के लिए आ जाएगा प्रेंट वापस से इससी पेस पर आजाएगे एक तक इंडिक में पर क disappears में पर क्लिक करना करना कि आपके उन कर देंगे आपके सामने का यूए न कर्ण पूरा कंपलिट होकर आजाएगा स्कॉट करके चunctionबीक में का इनagara को नीचे और नोड डिस्प्रेट यानि आपकी जो आपने जो कार्ड बना इसमें अगर आपकी कुछ इंफोर्मेशन दिखाई नहीं देती है आप अपने पेज को रिफ्रेश कर लीजे रिफ्रेश करने के बाद आपका वापस से जो भी जन करिए इसे आपके पेज पर दिखाई देग जिसका भी आप इसरम कार्ड बनाना चाहते हैं बहुत ही आसान तरीके से अपने इसरम कार्ड बना सकते हैं उसकार में complete registration इस पर आप किलिक करेंगे तो आप आपस से अपने main page पर आ जाएंगे जहां से अपने process इस्टार्ट कीती वहाँ पर आप सुरू में आ जाएंगे त सब्सक्राइब धन्यवाद